हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग?
भाई मार्केट वाली नमकीन खा के मैं तो बोर हो जाती हूँ, तो सोचा इस बार चलो घर में बनाते हैं, वो भी कम से कम तेल का यूज़ करते हुए। तो एक भारी तले की कढ़ाई चढ़ा ली है, इसमें मैंने डाला है बिल्कुल थोड़ा सा, यानी एक टीस्पून तेल, या आप घी भी ले सकते हो। तो अब इसमें एक कटोरी मखाने को मैं अच्छे से भून लूँगी लगभग तीन चार मिनट के लिए, जिससे कि अंदर तक ये खूब अच्छे से सिक जाएं। अगर आपको पता ना चले तो एक मखाना हाथों से तोड़ के देखिए, अच्छे से टूट जाए तो इसका मतलब है वो खूब अच्छे से फ्राई हो गया है। मखाने निकाल लिए हैं। अब वापस से थोड़ा सा हमने डाला है इसमें तेल, एक चम्मच के जितना, और इसमें दो कटोरी हमने मुरमुरा यानी कि लैया या पफ्ड राइस डाल लिया है। इसे भी खूब अच्छे से हम चला लेंगे, क्योंकि लैया हम बाज़ार से लाते हैं, खुली रख देते हैं, वो नम जाती है, सील जाती है। इसलिए इसमें जब हम हल्के से तेल में इसे करेंगे ना तो इसमें बहुत अच्छा सा क्रंच आ जाता है और भूनने की वजह से इसमें टेस्ट बढ़ जाता है। बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है हमने, जिससे कि हमारी जो लैया है सफ़ेद से थोड़ी सी येलो येलो यानी कलरफुल हो जाए। तो अब हमने यहाँ पे देखिए, अब मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई कर रही हूँ। दो मिनट में लैया हो जाती है फ्राई। तो अच्छे से ये क्रंची हो गई है, लैया का कलर चेंज हो गया है। तो अब हम लैया को भी अलग कर लेंगे। आपको जितना ज़्यादा बनाना हो उस हिसाब से आप बना सकते हो। आप सिर्फ लैया से भी इस तरीके से बना सकते हो नमकीन। वापस फिर हमने एक टीस्पून डाला है ऑयल, इसमें हमने काजू और किशमिश लिए हुए हैं। मार्केट वाली जैसे नमकीन रहती है ना, थोड़ा टेस्ट बढ़ाने के लिए और थोड़ा दिखने में भी अच्छी लगे इसलिए काजू किशमिश डाला है। अदरवाइज़ ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, ना चाहे तो बिल्कुल ना डालें। तो यहाँ पे काजू किशमिश हो गए हैं, इन्हें भी हम अलग हटा लेंगे। अब हमें थोड़े ज़्यादा तेल की ज़रूरत पड़ेगी, तो हमने यहाँ पे एक कटोरी के लगभग तेल डाल लिया है, रिफाइंड ऑयल ले लिया है। आप सरसों के तेल में भी बना सकते हो। इस तरीके से एक स्टील की छन्नी रख ली है। छन्नी रखने का पर्पज़ यही है बस कि जो ये छोटे-छोटे दाने होते हैं इधर उधर बिखरते घूमते रहते हैं, तो अच्छे से फ्राई यानी कि बाद में इन्हें निकालने में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, बनता नहीं है सही से निकालते। तो इसमें छन्नी में रहता है तो बस डायरेक्ट तेल छान दिया और जो है तेल भी ऐसे कम बर्बाद होता है। तो बस इसी में मैं डाल के इसे अच्छे से मूंगफली के दाने जब भी आप फ्राई करें मीडियम हीट में फ्राई करें, और जब तक इनका कलर जो है ना अच्छे से डार्क ना हो जाए थोड़ा सा, तब तक इन्हें आप फ्राई करते रहें। क्योंकि मूंगफली के दाने अगर कच्चे रह गए, अंदर से नहीं सिके, अगर आपने तेज़ आंच में सेक दिए तो वो फिर खाने में अच्छे नहीं लगते हैं। अब मूंगफली के दाने फ्राई हो गए थे तो अब हम यहाँ पे पोहा फ्राई करेंगे। तो पोहा को भी जिस हिसाब से आपने तेल लिया हो उसी हिसाब से थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से छन्नी में डालते हुए पोहा को एकदम गरम-गरम तेल में फ्राई कीजिए तो अच्छे से पोहा फूल जाता है। तो इस तरीके से अब क्योंकि पोहा को छानना भी काफ़ी मुश्किल होता है तो तेल थोड़ा सा कम लग रहा है, आप तेल की मात्रा थोड़ी ज़्यादा डाल लेना और इसी तरीके से स्टील की छन्नी को रख के कर लेना। अगर स्टील की छन्नी नहीं है तो फिर आप नॉर्मल तरीके से ही पोहा को फ्राई कर सकते हो, या फिर जो पतला वाला चूड़ा आता है ना उसे आप बस तवे पे ऐसे पैन में सेंक के भी ले सकते हो। तो हमने जो है चूड़ा भी फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पे ले रहे हैं हम कॉर्नफ्लेक्स, जो कि बहुत ही सस्ता मिलता है, किसी भी जनरल स्टोर में आराम से मिल जाता है ये।
तो अब हमने कॉर्नफ्लेक्स को खूब अच्छे से फ्राई कर लिया है। कॉर्नफ्लेक्स है जिसे हम पापड़ी भी बोलते हैं कई बार, ये जो papdi namkeen आती है वो पूरी इसी कॉर्नफ्लेक्स से ही बनी होती है। बहुत टेस्टी लगते हैं ये कॉर्नफ्लेक्स। इनको तो बस ऐसे ही फ्राई कर लो, हल्का नमक डाल के खाओ। अगर फ्राई नहीं करना चाहते हो तो नमक या बालू में भी इन्हें भून सकते हो, बहुत अच्छे लगते हैं ये, ऑयल फ्री होते हैं। मैंने अपने चैनल पे दूसरा जो मेरा कुकिंग का चैनल है कुक विद रश्मि सचान, उसमें मैंने ऑयल फ्री नमकीन भी बना के दिखाई है, आप जाके देख सकते हो। सो, अब यहाँ पर जो है हमने कॉर्नफ्लेक्स को ले लिया है। कॉर्नफ्लेक्स हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे इस नमकीन में, क्योंकि कॉर्नफ्लेक्स जो है बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है इसलिए, और ये इसे बच्चे भी अच्छे से खा लेते हैं। तो अब इसे देखिए, इसको भी मैं इस तरीके से करके छन्नी में निकाल ले रही हूँ, जिससे कि तेल जो है सारा का सारा छन जाए, हमारी नमकीन में ज़्यादा तेल ना रहे। अब यहाँ पर हमने एक मुट्ठी भर करके करी पत्ता लिया हुआ है और करी पत्ता को यहाँ पर खूब अच्छे से फ्राई करेंगे। करी पत्ता अच्छे से जब फ्राई हो जाएगा तो ये बिल्कुल क्रिस्प हो जाएगा, एकदम कुरकुरा हो जाएगा। आप इसे हाथों से तोड़ोगे ना तो एकदम पाउडर बन जाएगा। तो हमें भी बस वैसे ही करना है। पत्तों में तेल बहुत चिपक जाता है, इसलिए तेल को अच्छे से आप निचोड़ लीजिएगा। काफ़ी सारी नमकीन बन के तैयार होगी, आप देखेंगे सिर्फ एक कटोरी तेल में, और बाकी तो हमारा सारा काम हो ही गया है। और जहाँ पे देखिए आधा कटोरी लगभग तेल बच गया है, तो सिर्फ आधा कटोरी ही तेल लगा है। सो अब यहाँ सारी चीज़ें देखिए हमने इस तरीके से रखी हुई हैं। अब ये जो करी पत्ता है ठंडा होने के बाद में इसे हम मसल देंगे, मसाला तैयार करेंगे। लिया है कसूरी मेथी, जीरा, सौंफ, साबुत धनिया, काली मिर्च और हींग, और साथ ही साथ में थोड़ा सा सूखा पुदीना भी लिया हुआ है। तवे पर इन सारी चीज़ों को हम भूनेंगे। ये जो मसाला बनके तैयार होगा ना, इससे जो है बहुत कमाल का जो नमकीन बनने वाली है। तो अब देखिए मसाले को तवे पे भून करके हम ले लेंगे मिक्सी में, या फिर आप सिलबट्टे में पीस सकते हो। स्वाद के अनुसार या लगभग आधा चम्मच के जितना हम इसमें डालेंगे काला नमक, और आधा चम्मच से कम डालेंगे इसमें सफ़ेद नमक, और साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम आमचूर का पाउडर एक चम्मच के जितना, या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से। साथ ही साथ अब इसमें हम डालेंगे चाट का मसाला। चाट मसाला नहीं है तो कोई बात नहीं, ना डालें, लेकिन आमचूर का पाउडर या चाट मसाला दो में से एक चीज़ ज़रूर डालना है इसमें। और काली मिर्च से हम तीखापन लाएंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सोंठ का पाउडर, साथ ही साथ डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर। काली मिर्च भी है, लाल मिर्च भी है, तो तीखेपन का खास ख्याल रखिएगा। अब जो मसाला बन के तैयार होगा उसे हम पूरा नहीं डालेंगे। एक बार आप इसमें जो आ, हमारा मैजिक मसाला आता है ना, जिसे हम मैक्रोनी या नूडल्स बनाने में यूज़ करते हैं, आप इसमें दो तीन पैकेट वो भी डाल सकते हो, भी बहुत कमाल का टेस्ट देता है, तीखा चटपटा होता है। अब देखिए सारी चीज़ों को हमने एक बड़े बर्तन में ले लिया है, और जो कॉर्नफ्लेक्स है या पापड़ी है वो थोड़ी बड़ी बड़ी सी है, तो हम उसे हल्का सा तोड़ लेंगे।
ज़्यादा बड़ी बड़ी रहेगी तो जो मसाला आप डालोगे ना वो सारा एक में ही लिपट जाएगा। तो इस चीज़ से आप जो है इसे थोड़ा एक समान लगने लगे, नहीं तो कुछ बहुत बारीक लगेगा, कुछ बहुत ज़्यादा मोटा मोटा लगेगा। तो नमकीन जो है ऐसे हो जाए कि चम्मच में अच्छे से भरने में आए। तो इसे आप तोड़ लीजिएगा अपने मनपसंद। अगर आपको थोड़ी बड़ी बड़ी पसंद है मोटी मोटी सी, तो आप वैसे ही रहने दीजिए। बेसन का सेव वगैरह जब हम बनाते हैं तो थोड़ा सा झंझटी काम लगता है और कई बार सभी से नहीं बन पाता है, जो लोग ज़्यादा कुकिंग नहीं करते हैं। तो ऐसे में आपको बेसन के सेव बनाने की कोई चिंता नहीं है। इस तरीके से आप नमकीन बनाओ। लेकिन इस बार जब मैंने ये नमकीन बनाई थी ना, तो ये नमकीन का जो मसाला बन के तैयार हो रहा था ना, ऐसा यूनिक टेस्ट दे रहा था कि मार्केट वाली नमकीन या घर वाली नमकीन मैंने आज तक नहीं टेस्ट किया। मेरे घर में सबको बहुत ज़्यादा इसका फ्लेवर बहुत पसंद आ रहा था। एक हल्का सा अचारी सा फ्लेवर था। और जैसे जैसे ये नमकीन को बना के जब रखा तो दो तीन दिन बाद में जब इस जो मसाले का फ्लेवर था नमकीन में अच्छे से घुल मिल गया, तो ये नमकीन जितनी ताज़ी खाने में नहीं अच्छी लग रही थी, वो दो तीन दिन बाद ये बहुत ज़्यादा टेस्ट दे रही थी। सब कुछ मिला दिया है। अगर आपको लग रहा हो टेस्ट करके देख लो, लगे कि मसाला वगैरह थोड़ा कम है तो ये जो मसाला है ये डाल सकते हो। इसे आप किसी भी सलाद में भी यूज़ कर सकते हो या दूसरी कोई भी इस तरीके की सूखी गीली भेल बना रहे हो तो आप उसमें भी डाल सकते हो। अब इसे मैं बंद करके रखूँगी एक एयर टाइट टिफ़िन में, जिससे कि ये नमे नहीं। तो एयर टाइट टिफ़िन में बंद कीजिएगा, पॉलीथीन में भर के भी रख सकते हो, सील पैक कर सकते हो। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी, बिल्कुल भी आपको देख रहे हो ना प्लेट में मैं भर रही हूँ तो बिल्कुल तेल नहीं आ रहा है। जैसे मार्केट वाली नमकीन होती है ना जिसमें ज़्यादा तेल का पता नहीं चलता, बिल्कुल वैसे ही बन के तैयार हुई है ये, क्योंकि हमने इसमें ज़्यादातर चीज़ों को डीप फ्राई नहीं किया है। मूँगफली के दाने और मखाने आप भर भर के डाल सकते हो और भी टेस्टी लगेगी। सो ये Homemade namkeen आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। पसंद आई हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें बाकी लोगों के साथ जिससे वो भी बना पाएँ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी और वीडियोस को आगे भी देखते रहने के लिए।